madhya pradesh में सीएम बनने के करीब 15 दिन बाद आज मंत्रिमंडल का विस्तार होने जा रहा है। इसमें 18 कैबिनेट, 4 राज्य मंत्री और 6 राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार आज मंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। आज MP के सीएम डॉक्टर mohan yadav की कैबिनेट का पहला विस्तार होगा। आज दोपहर 3 बजे राजभवन में शपथ ग्रहण समारोह होने जा रहा है। यहां राज्यपाल मंगूभाई पटेल पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। पीएम नरेंद्र मोदी, अमित शाह और जेपी नड्डा के नेतृत्व में नए मंत्रिमंडल विस्तार होने जा रहा है। शपथ ग्रहण समारोह से पहले नेताओं को फोन आ गए हैं और उन्हें राजधानी भोपाल आने के लिए कहा गया है। इसमें से जिन नेताओं के नाम पर मोहर लगी है उनका भोपाल आने का सिलसिला जारी है। इसी कड़ी में अगर बात करें तो आज एंदल सिंह कंसाना मंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। सुमावली से विधायक एंदल सिंह कंसाना का जन्म 1 जनवरी 1958 को हुआ था। वे इससे पहले जनपद पंचायत के अध्यक्ष एवं कृषि उपज मंडी समिति के संचालक रहे हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में 10वीं, उन्नीस सौ अंठानवे में 11वीं तथा 2008 में 13वीं विधानसभा के सदस्य निर्वाचित रहे हैं। आपको बता दें कि वर्ष 2018 में हुए चुनाव में कांग्रेस के एंदल सिंह कंसाना विजयी हुए थे। ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थन में कंसाना ने इस्तीफा देकर बीजेपी ज्वाइन कर ली थी। इसके बाद जब साल 2021 उपचुनाव हुए तो यहां से बीजेपी ने एंदल सिंह कंसाना को टिकट दिया, जबकि कांग्रेस ने अजब सिंह कुशवाहा को प्रत्याशी बनाया था। यहां कांग्रेस के कुशवाहा जीत गए थे, लेकिन इस बार चुनाव में कुशवाहा का टिकट काट दिया गया था, जबकि बीजेपी ने एंदल सिंह कंसाना को ही प्रत्याशी बनाया और वे जीते भी। आज एंदल सिंह कंसाना को Mohan Cabinet में जगह मिलने जा रही है। ऐसी ही खबरों को जानने के लिए जुड़े रहें Khabar Bebak के साथ।